नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल ShahTech में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं बताऊंगा जो है कि Google Play Console पे लॉगिन करके जो है आप अपने ऐप को, एंड्रॉयड ऐप को कैसे अपलोड कर सकते हैं और उसको कैसे जो है उसका क्या-क्या स्टेप है जो आपको फॉलो करना है, नहीं तो दोस्तों ऐप रिजेक्ट हो जाता है। यानी कि जिस प्रकार से यूट्यूब में जो है ये आपका चैनल मोनेटाइज हो, हो, आप में मोनेटाइज में जब आप मोनेटाइजेशन के लिए भेजते हैं, अप्लाई करते हैं, तो आपका जो है रिजेक्ट हो जाता है, यानी कुछ पॉलिसी का जो है वायलेशन होता है। तो इस प्रकार से जो है यहाँ पे भी दोस्तों पॉलिसी का वायलेशन होता है। तो दोस्तों वायलेशन क्या होता है या जानकारी भी नहीं होता, यानी कि गूगल हमको बताता भी है तो सही नहीं बताता है। वो तीन चार ऑप्शन देगा कि इसमें से कुछ आपका जो है गलत हो, हो रहा है आपका, तो आप खोजते रहिए कि हमारा गलत क्या है, आपका जो है आप सही प्रॉपर पकड़ नहीं सकते उसको। तो दोस्तों जैसा कि इसमें मैं आपको डिटेल में थोड़ा सा बताता हूँ कि Google Play Store पे जो है आप जो है आप कोई अपना एंड्रॉयड ऐप मान लीजिए आप क्रिए मतलब डेवलपर हैं तो आप अपलोड करते हैं। तो जैसा कि मैंने दोस्तों यहाँ पे सिंपल सा अपलोड किया, तो अपलोड करने का जो भी प्रोसेस होगा दोस्तों, आप क्रिएट ऐप जो है यहाँ पे सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पे आप लॉगिन करेंगे। ऐसा नहीं है Google Play Console लॉगिन जो आप खोल करके, और अगर जो आपका Google Play Console डेवलपर जो है आपका नहीं बना हुआ है दोस्तों तो आप बना सकते हैं, वो अकाउंट बनाना पड़ता है, गूगल डेवलपर का जो है अकाउंट बनाना पड़ता है। और उसमें दोस्तों आपको ऐप करने के लिए आपको 2000 लगभग में जो है वो आपको पेमेंट भी करना पड़ता है, तभी जो है आप इस पर Google Play Store पे जो है आप अपना ऐप को जो है अपलोड कर सकते हैं या पब्लिश कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें सिंपल सा जो है आ, हम इसमें क्या करेंगे, अगर जो नहीं बना हुआ है दोस्तों तो उसमें आपका ऑप्शन आएगा, गेट स्टार्टेड का ऑप्शन आएगा, आप इसमें जो है कर सकते हैं। जैसा कि मैं आपको एक दूसरे टैब में बताता हूं कि अगर जो आपको सिंपल सा लॉगिन करना है तो मान लीजिए मैंने दूसरे टैब में जो है प्रोफाइल में जा करके इस चीज़ को मैं चेक कर रहा हूं। तो इसमें मान लीजिए Google Play Console, तो दोस्तों ये सिंपल सा Google Play Console है। इसमें जो है हम अगर जो कोई भी चीज़ लॉगिन लॉगिन करके इस प्रकार से जब हम आएंगे तो हमें लॉगिन करना पड़ेगा दोस्तों। इस स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पे लॉगिन करके जो है अगर जो नहीं होगा तो वहाँ पे जो है हम अकाउंट को डेवलपर अकाउंट उसके अंदर जो है हमें बनाना पड़ेगा दोस्तों। तो डेवलपर अकाउंट बना करके जो हो तो दोस्तों हम उसके बाद जो है रेडी हो जाते हैं, हमारा जो है उसको हम पेमेंट भी करना पड़ता है। तो मैं वो सब प्रोसेस नहीं कर रहा हूँ, मैं दोस्तों सिर्फ ये कवर कर रहा हूँ कि जो है जो हमारा ऐप रिजेक्ट भी हो जाता है। आप देख सकते हैं कि मेरा ऐप जो है रिजेक्ट भी हुआ है, पॉलिसी जो वायलेशन होता है उसमें।
तो इसमें गूगल के द्वारा जो है दोस्तों ये इस इसमें कुछ फार्म भरवाया जाता है और उसमें जो है हमको सेलेक्ट करना रहता है, यानी कि अपने ऐप के अकॉर्डिंग या क्या हमारा ऐप है उससे रिलेटेड जो है हम फार्म भरते हैं और उसमें जो है जो कुछ भी हमको उसके अनुसार जो है पॉलिसी जो है हम करते हैं दोस्तों। <coughs> तो दोस्तों हमारा जो है लगभग तीन चार दिन में मेरा ऐप जो है पब्लिश हुआ है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे क्रिएट करना है, क्रिएट करने में कोई दिक्कत नहीं है, क्रिएट में सिंपल सा क्रिएट करेंगे। देखिए ऐप का नेम क्या है आप वो डाल लेंगे, उसके बाद डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज करेंगे, उसके बाद ऐप है कि गेम है, यानी कि अगर जो गेम है तो गेम पर टिक करेंगे, ऐप है तो ऐप पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्री और पेड, अगर जो फ्री है तो फ्री, पेड है तो पेड पर आप क्लिक करेंगे। डिक्लेरेशन में क्या है, confirm app meet the developer program policy. अब दोस्तों इसमें डेवलपर प्रोग्राम पॉलिसी जो है इसको हमको मीट करना पड़ेगा। तो तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है हम इसको एक्सेप्ट कर, और एक्सेप्ट यूएस एक्सपोर्ट लॉ, यानी कि यूएस का जो है लॉ जो है उसको भी हमको एक्सेप्ट करना है और डेवलपर पॉलिसी भी जो है हमको एक्सेप्ट करना है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे जो है हम उसके बाद करके क्रिएट कर देंगे। उसके बाद अगला जो फार्म जो आएगा दोस्तों, मैं चलिए अब हम मैं दिखाता हूँ दोस्तों, हमको क्रिएट नहीं करना है दोस्तों, हमको क्रिएट नहीं करना। अब देखिए अब उसके बाद जो है इसके बाद जो है पॉलिसी वॉलिसी भरने के लिए आएगा। उसके बाद जो है आपको अपलोड बंडल अपलोड करने के लिए, जैसे क्रिएट, जैसे आप जो है कोई चीज़ न्यू बंडल जो है, अब यहाँ पे मान लीजिए हमारा जो है ऐप जो है ये है, हमारा ये ऐप है, चलिए ठीक है। ये ऐप दोस्तों मान लीजिए हमारा पिज़्ज़ा इस प्रकार से ये ऐप मेरा जो है रिजेक्ट है, ये है दोस्तों। तो अब इसमें दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम हमारा जो कुछ पॉलिसी आता है कि पॉलिसी का वायलेशन होता है, जैसा कि मान लीजिए हमारा ब्राउज़र बेस है ऐप मान लीजिए, या ऐप के अंदर क्या है वो सबको डिक्लेयर। अब यहाँ पे पॉलिसी स्टेटस हम चेक कर, देखिए पॉलिसी स्टेटस जो है ऐप रिमूव्ड, ऐप रिमूव्ड, देखिए nothing to Google Play develop program policy, तो नॉट यानी कि ये जो ऐप रिजेक्ट हुआ है दोस्तों ये इस किसके कारण हुआ है, ये गूगल जो है इसके पॉलिसी यानी कि जो डेवलपर पॉलिसी होता है इसके अकॉर्डिंग जो है क्या not adhering to Google Play policy developer program policy, तो ये जो है रिजेक्ट जो हुआ है इसी के कारण दोस्तों रिजेक्ट हुआ है। तो हमारा जो है प्रोग्राम जो पॉलिसी होता है इसके अकॉर्डिंग जो है अब दोस्तों देखिए प्राइवेसी पॉलिसी, अब देखिए इसमें इस चीज़ को हमने जो है सही से फिल भी नहीं किया है, यानी कि इस चीज़ को जो है हमारा सही से हमने your app has been remove, ये ऐप को जो है रिमूव कर दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं प्राइवेसी, अब यहाँ पे प्राइवेसी पॉलिसी जो है स्टार्ट करना पड़ता है। अब प्राइवेसी पॉलिसी में दोस्तों यहाँ पे अब मान लीजिए इसे, अब यहाँ पे प्राइवेसी पॉलिसी में दोस्तों हमारे ऐप में जो है एक प्राइवेसी पॉलिसी का जो है एक लिंक होना चाहिए, यानी कि वो पेज होना चाहिए या आप उसका जो है टेक्स्ट होना चाहिए जो यहाँ पे डिस्प्ले हो। तो प्रॉपर जो है दोस्तों यहाँ पे पूरा एक्सपोज होना चाहिए, क्या क्या आप यूज कर रहे हैं, क्यों यूज कर रहे हैं, क्यों मतलब क्यों यूज कर रहे हैं, कैसे यूज कर रहे हैं, कर रहे हैं कि नहीं, या कर रहे हैं तो हाँ, नहीं तो नहीं। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है यहाँ पे लिंक करके जो है आप सेव कर सकते हैं।
उसके बाद दोस्तों फिर जो है हम यहाँ पे ऐप कंटेंट में जाएंगे। ऐप कंटेंट में दोस्तों अब जैसे प्राइवेसी, अब देखिए कंटेंट रेटिंग है। अब इसमें दोस्तों यहाँ पे जो कुछ भी हमने भरा है यहाँ पे फिल नहीं किया है दोस्तों, क्योंकि हमको जानकारी नहीं था उस समय, तो मैं जो है इस चीज़ को फिल नहीं किया। देखिए इस चीज़ को करना बहुत ज़रूरी है, इसको ये सब कंटेंट रेटिंग जो है ये सब ना भरना ज़रूरी है दोस्तों। इन प्रोग्रेस यहाँ पे मेरा कोई चीज़ इसमें भरा हुआ नहीं है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे जो है ये चीज़ जो है I R station से कंप्लीट व्यू यहाँ पे दोस्तों एडिट कर सकते हैं, आप ईमेल भी डाल सकते हैं, यहाँ पे इस चीज़ को सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद जो है दोस्तों इसको हम बैक जाते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों एक कोविड नाइन्टीन का जो है ऑप्शन आता है। अब मेरा जो है ऐप जो है एक बार रिजेक्ट हुआ है, किसके कारण हुआ है, इसके कारण। अब मेरे को समझ में नहीं आ रहा था कि उसमें मैं जो फिल कर रहा हूँ, मैंने फिल कर रहा हूँ कि आप जो है अवेलेबल है कोविड नाइन्टीन का जो है आप ट्रैकिंग या ट्रेसिंग जो कुछ भी होता है इसमें है कि नहीं है दोस्तों। तो मैं दोस्तों जैसा कि इसमें को not started, इस चीज़ को भरा ही नहीं दोस्तों, इस चीज़ को भरा ही नहीं। तो भरना सभी सभी को जो है दोस्तों फिल करना जरूरी है। तो दोस्तों इसमें क्या है देखिए, you can not submit update some information about your incomplete, तो यानी कि आप सबमिट नहीं कर सकते हैं। Your app has been remove. तो यहाँ पे मैंने क्या फिल कर दिया दोस्तों कि my app is publicly available COVID nineteen contact tracing. तो मैंने क्या किया, मैं इसको सेलेक्ट कर लिया था, और अगर जो आप सेलेक्ट किए हैं तो उसका फीचर आपके ऐप में होना चाहिए, तो फीचर नहीं था उसको रिजेक्ट, यानी कि कुछ भी आपका जो आपका वायलेट हो रहा है तो रिजेक्ट हो जाएगा। तो आपका ऐप इस प्रकार का नहीं है, आप नहीं यूज किया है तो आप सिंपल सा my app is not publicly available COVID nineteen contact tracing और स्टार्टअप, इसको कर, करके जो है आप सेव कर सकते हैं दोस्तों। तो ये जो है आपका डन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों मेरा जो है ऐप जो है पहली बार में जो रिजेक्ट हुआ था, दो बार शायद रिजेक्ट हुआ है, मतलब रिजेक्ट क्या मतलब जो भी जो कोविड नाइन्टीन के कारण जो रिजेक्ट हुआ था वो सेम डे में ही हुआ था। मैं जो अपडेट किया था उसको जो है मैं तुरंत सही भी कर दिया था दोस्तों। पहले सबसे पहले होता है डेटा सेफ्टी के बारे में दोस्तों। अब डेटा सेफ्टी जो है इसमें दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और बाकी चीज़ जो है मैं आपको, चलिए मैं आपको समझा देता हूँ। ये कोविड नाइन्टीन हो गया, उसके बाद जो है डेटा सेफ्टी इशू फाउंड। अब डेटा सेफ्टी में इशू फाउंड जो है दोस्तों, tell us about your app privacy and security practices, this information shows your store listing to help. अब यहाँ पे दोस्तों इसको मैं फिल नहीं किया था, इसको जो मैं फिल नहीं किया था दोस्तों। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि डेटा सेफ्टी में दोस्तों आपको करना क्या है। अब अब जैसे डिफिनीशन मेरा है, जैसे what you need to disclose, अब इसमें जो कुछ भी है यानी कि what you need to disclose, जो कुछ भी आपको इसमें आपके ऐप में है जो भी आपके ऐप में है उस चीज़ को आपको डिस्क्लोज करना है। जैसे कि आप देखिए, आप देख सकते हैं व्यू रिक्वायर्ड डेटा टाइप। देखिए दोस्तों ध्यान दीजिए, हमको नहीं समझ में आता कि मेरा कौन सा डेटा कहाँ कैसे यूज हो रहा है, या, या हम तो चलिए डेवलपर मान लीजिए हम हैं तो हम ऐप को बना दिए, लेकिन सिंपल सा ऐप है, लेकिन हमको नहीं पता है कि मतलब कोई थर्ड पार्टी जो है आपका आपके डेटा को चोरी कर सकता है, कुछ कर सकता है, तो उसको आपको दिखाना पड़ेगा दोस्तों यूजर को। तो दोस्तों डेटा, डेटा सेफ्टी जो है इसमें करना क्या है, आपको जो है जो कुछ भी फार्म जो है इसको फिल करना है। अब इसको ओवरव्यू में इसको आपको पढ़ना है और इसको नेक्स्ट सिंपल सा नेक्स्ट कर देना है। अब इसमें दोस्तों डाटा कलेक्शन एंड सिक्योरिटी, अगर जो आपका ऐप डेटा कलेक्शन सिक्योरिटी करता है, चाहे वो कुकी हुआ, ब्राउजर हुआ, थर्ड पार्टी के ऐप के द्वारा हुआ, किसी का user ID, name, email, password, जो कुछ भी अगर जो कहीं से भी कलेक्ट हो रहा है, यानी वेब ब्राउज़र की हिस्ट्री, सब चीज़ जो है यहाँ पे सबको आपको ध्यान में रखना होगा। रिक्वायर्ड डाटा टाइप जो है इसमें देख सकते हैं, लेकिन दोस्तों ये ओपन नहीं हो रहा है इस समय। तो यहाँ पे दोस्तों इस पर रिक्वायर्ड डेटा टाइप, क्या क्या डेटा टाइप यहाँ पे यूज होता है आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। ये पेज जो है लोड नहीं ले रहा है। तो जिसे does your app collect or share any required user data type, मान लीजिए कर रहा, कर रहा है तो यहाँ पे आपको यस करना है। कहीं ना कहीं कर रहा होगा दोस्तों, ध्यान रखना, ऐसा नहीं है कि आपका ऐप जो है कुछ भी लगाएंगे, इसे कुछ ना कुछ जो है थर्ड पार्टी के द्वारा होता है। तो अब यहाँ पे क्या देना, is all of the user data collected by the encrypted transition, yes, हाँ कर यस कर दीजिए, कुछ ना कुछ तो कहीं से होता है। Do you provide a way for user to request their data deleted, हाँ आप यस भी इसको भी कर दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट कर देना है दोस्तों। अब नेक्स्ट में क्या करना है कि अब क्या जो है ऐप लोकेशन, क्या आप लोकेशन यूज कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं जो है अगर जो ब्राउजर भी यूज करेंगे तो, तो लोकेशन तो थर्ड पार्टी ऐप के द्वारा होगा कि नहीं होगा, होगा दोस्तों। तो यहाँ पे लोकेशन भी हम यहाँ पे कर देंगे दोस्तों। अब यहाँ पे देखिए पर्सनल इंफॉर्मेशन, अब यहाँ पे लोकेशन में जो कुछ भी है हमारा है ऐड कर सकते हैं। अगर जो प्रिसाइज लोकेशन करे तो भी कर सकते हैं। अब देखिए पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपका जो है ऐप कुछ ले रहा है, name, email, user ID, address, phone number आए, तो कुछ इसमें दोस्तों मेंशन होना चाहिए, ठीक है। अगर जो है तो इसमें जो है करना है दोस्तों, नहीं है तो दोस्तों या अदर कोई चीज़ है तो अदर को जो है आपको टिक करना पड़ेगा दोस्तों। उसके बाद जो है फाइनेंशियल इन्फो में आप कोई चीज़ इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं कि नहीं, user payment info, purchase history, credit score, ये सब अगर जो करना है तो आपको टिक कर सकते कर सकते हैं दोस्तों। यानी जो कुछ भी आपके ऐप में है अगर जो ऐसा कुछ कहीं भी हो रहा है तो दोस्तों उसको सेलेक्ट करना पड़ेगा, आपको दिखाना पड़ेगा। मैसेज में, मैसेज में आप क्या क्या रहे हैं, ईमेल, ईमेल आप भेज रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं, एस एम एस इसको कर रहे हैं, अदर इन ऐप मैसेज और भी कोई ऐप मैसेज का कर रहे हैं। आप फोटो एंड वीडियो, अगर जो मान लो फोटो वीडियो का एक्सेस कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, रीड कर रहे हैं, तो आपको दिखाना पड़ेगा फोटो एंड वीडियो। उसके बाद जो है ऑडियो का करना, ऑडियो में कर सकते हैं। File and document, file and document जो है उसको भी आप टिक कर दीजिएगा। Calendar, contact, activity, web browser. अब वेब ब्राउज़र में दोस्तों अगर जो मान लीजिए कुछ नहीं है, आप में कुछ नहीं कर रहे हैं तो वेब ब्राउज़र यूज कर रहे हैं, तो वेब ब्राउज़र जो है आपका लोकेशन, हिस्ट्री, कुकी सब कुछ जो यूज करेगा दोस्तों, तो भी आपको मेंशन करना पड़ेगा। अगर वेब ब्राउज़र हिस्ट्री आपको कर रहे हैं तो आपको टिक करना पड़ेगा दोस्तों इस पर।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जैसे ऐप इन्फो एंड परफॉर्मेंस, अब ऐप इन्फो परफॉर्मेंस में भी अगर जो आप क्रैश रिपोर्ट लॉग को अपलोड कर रहे हैं, डायग्नोसिस का कोई ऑप्शन आप दिए हैं तो उसको भी आपको करना पड़ेगा। अब डिवाइस आर अदर आईडी, अगर जो डिवाइस आर अदर आईडी आप यूज कर रहे हैं तो वो भी चीज़ आपको जो है करना पड़ेगा दोस्तों। तो ये चीज़ दोस्तों करने के बाद जो है तब आप जो है नेक्स्ट करके आगे बढ़िएगा दोस्तों। उसके बाद जो है दोस्तों आता है, उसके बाद दोस्तों सब चीज़ जो है अब उसके बाद नॉर्मल है। अब नॉर्मल ये डेटा सेफ्टी। अब एडवर्टाइज आईडी, अगर जो आप अपने ऐप में एडवर्टाइजमेंट आईडी यूज कर रहे हैं दोस्तों तो उसको जो है आपको मेंशन करना पड़ेगा। कैसे करना पड़ेगा एडवर्टाइज आईडी? अगर जो मान लिया आप, मैंने दोस्तों लगाया था, एडवर्टाइज लगाया था, लेकिन मैंने नो कर दिया था तो तुरंत जो है मैसेज आ गया था। तो इसके थ्रू जो है आप जो है इसको ऑप्शन चुने, does your app use advertise ID, तो दोस्तों यहाँ पे यस कर देना है, अगर जो नहीं है तो नहीं कर देना है दोस्तों, नो कर देना है। उसके बाद दोस्तों इसमें जो है देखिए अब इसमें गवर्नमेंट ऐप, अब इसमें क्या दोस्तों पूछेगा कि आपका गवर्नमेंट ऐप है कि नहीं, नहीं है तो नहीं कर देंगे। कंप्लीट, कंप्लीट ऐड, अगर जो आप में ऐड है तो आप ऐड इसको यस कर दीजिएगा। ऐप एक्सेस सब, यानी कि आप जो है एक्सेस कर रहे हैं, ऐप एक्सेस कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, तो इसमें जो है आप एक्सेस में भी बहुत सारा चीज़ जो है दी है। All functionality in my app is available without any access restriction, यानी कि आप जो है एक्सेस परमिशन जो भी दिए हैं क्या कोई अलग सा जो है आप एक्सेस कर रहे, तो अगर जो all or some functionality in my app is restricted, अगर जो ऐसा है कि, कि बिना किसी यूजर परमिशन के नहीं होगा तो आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए, नहीं तो ये सेलेक्ट कर लीजिए दोस्तों। उसके बाद जो है नेक्स्ट जो है ये हो गया, ऐड हो गया, ऐप एक्सेस हो गया, टारगेट ऑडियंस। तो दोस्तों ये टारगेट ऑडियंस भी कर सकते हैं दोस्तों, आप 18 प्लस एबो कर सकते हैं। उसके बाद जो है चिल्ड्रन के लिए जो भी कर सकते हैं कि चिल्ड्रन इससे दूर रहें या मतलब इससे जो उनके लिए सुटेबल नहीं है, ऐसा भी आपको कर देना ज़रूरी है दोस्तों। न्यूज़, क्या आपका न्यूज़ ऐप है कि नहीं है दोस्तों, तो ये चीज़ जो है दोस्तों करके आप कंप्लीट कर सकते हैं दोस्तों। और बाकी जो है ऐप का जो होता है, ऐप में जो है अपलोड करने के लिए दोस्तों उसको हम क्या कर रिलीज में जाते हैं। अब जैसे मान लीजिए हमारा ऐप जो है यहाँ पे दोस्तों सिंपल सा ऐप रिलीज ओवरव्यू में जाएंगे तो यहाँ पे कोई भी ऐप डालना होगा, हम प्रोडक्शन में जाते हैं दोस्तों। उसके बाद अगर जो फर्स्ट टाइम क्रिएट करते हैं तो उसमें फर्स्ट टाइम क्रिएट में दोस्तों बहुत सारा चीज़ करना पड़ता है, आपको रिलीज करना पड़ता है। उसके बाद अब दोस्तों इसमें रिलीज ओवरव्यू जैसे मान लीजिए हम इसमें इसमें बहुत सारा ऑप्शन दोस्तों प्रोडक्शन होता है, ऐप का इनएक्टिव है, तो मैं तो केवल टेस्टिंग के लिए बता रहा हूँ दोस्तों, ये इसको फ़िलहाल मुझे नहीं करना है इस ऐप को। तो इसमें दोस्तों क्या ओपन टेस्टिंग होता है, क्लोज टेस्टिंग होता है, इंटरनेट इंटरनल टेस्टिंग होता है। ये सब टेस्टिंग करने के बाद दोस्तों प्रोडक्शन को जो है हम हर एक स्टेप को कंप्लीट करने के बाद जो है प्रॉपर तरीके से हम इसको रिव्यू में भेजते हैं, तब जा कर के हमारा ऐप जो है दोस्तों ये पब्लिश होता है। नहीं तो जो है हर एक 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 चीज़ जो है अगर जो हम मिस कर देंगे तो हमारा ऐप पब्लिश नहीं होगा दोस्तों। तो दोस्तों अगर जो हमारी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।